हेलो एवरीवन, तो आज फिर हम Class 11 के trigonometry का एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन देखने वाले हैं। देखो यहाँ पे है tan 22 और tan 23 degree. अब देखो 22 और 23 डिग्री अगर है तो आप क्या सोच रहे हो भाई, हमको तो 22 डिग्री और 23 डिग्री पे tan का तो वैल्यू ही नहीं पता, तो क्या हम इसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे? क्या आराम से सॉल्व कर पाओगे। tan 22 degree tan 23 degree का वैल्यू अगर नहीं भी पता है तो भी आप इसको आराम से कैलकुलेट कर पाओगे, इसका वैल्यू निकाल पाओगे। अब बस ये देखो, ये दोनों ऐड होके 45 हो रहा है, कभी भी ऐसा ये दोनों एंगल ऐड होके 45 डिग्री हो तो आप क्या करने वाले हो वो समझो। तो आप क्या करोगे, tan 22 डिग्री और 23 डिग्री मिला के यहाँ पे tan 45 degree लिख लो। ये हो गया मेरा tan 22 degree plus 23 degree. अब इसके बाद क्या, tan 45 को तो आप 1 लिख सकते हो, यहां इसको ब्रेक कर दो वो tan A plus B वाला फॉर्मूला में। tan A plus B का फॉर्मूला क्या होता है, अगर याद नहीं है तो ध्यान से देख लो इसको। क्या होता है tan A plus B का formula, tan A plus tan B divided by 1 minus tan A tan B। तो यहां भी हम वैसे ही ब्रेक करेंगे, यहां भी वैसे ही ब्रेक कर देंगे हम tan A plus B के फॉर्मूला में। तो क्या हो जाएगा ये, क्या हो जाएगा ये, यहाँ पे देखते हैं। तो ये हो गया मेरा tan 22 degree plus tan 23 degree 1 minus tan 22 degree tan 23 degree, ऐसे ही हो गया ना। समझ में आया बात, इतना चीज क्लियर है। अब सीधा से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां आ जाएगा 1 minus tan 22 degree tan 23 degree is equal to tan 22 degree plus tan 23 degree. ये आते ही आप क्या करो, सबको एक साथ रखो। तो यहाँ 1 है, यहाँ है tan 22 degree, यहाँ है tan 23 degree, यहाँ है प्लस होके tan 22 degree and tan 23 degree. ठीक है, इसको थोड़ा अच्छे से लिख लेते हैं, बस खत्म ही है ये। tan 22 degree and tan 23 degree. इसको अगर समझ जाते हो, आपको चाहिए था ये वैल्यू यहाँ पे फैक्टर में होना चाहिए और यहाँ पे 1 होना चाहिए, तो आप क्या करो, दोनों साइड एक 1 ऐड कर दो। और अब देखो ये काम आराम से हो जाएगा। यहाँ 1 कॉमन तो 1 प्लस tan 22 degree और यहाँ बस tan 23 degree अगर आप कॉमन रख लेते हो तो ये भी हो गया 1 प्लस tan 22 degree. तो यहाँ पे सीधा सा 1 plus tan 22 degrees into 1 plus tan 23 degrees is equal to 2। और मजे का बात पता है, बस इसी का आंसर टू नहीं आने वाला है। आप कोई भी ऐसा एंगल लिख लो वन प्लस टेन अल्फा, ये JEE के लिए आपको बहुत काम में आने वाला है, Class 11 में भी काम आएगा। ये वैल्यू हमेशा टू होगा जब अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू 45 डिग्री होगा। ऐसे ही हम Class 11 के trigonometry और और भी टॉपिक का एक एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन कॉन्सेप्ट के साथ लेके आते रहेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसके बारे में बताओ और हमें कमेंट में बताओ कि आपको और किस टॉपिक पे 11 के लिए या JEE के लिए ऐसा ही कॉन्सेप्ट वाला वीडियो चाहिए। आज के लिए इतना ही, thank you.